Injector Back Leak Test for E366 and E474 BS6 Vehicle in Static Condition by DA Light App Injectors के अंदर का कोई पार्ट खराब है के नहीं ये जानने के लिए ये टेस्ट किया जाता है Injector Back Leak Cranking Test उस वहिकल पर किया जाता है जिसके Injectors की Return Line से अधिक मातरा में फ्यूल आने की वज़े से वहिकल ब्रेकडाउन हो जाता है Procedure वहिकल को Flat Surface पर पार्क करें Parking Break अपलाई करें वहिकल को Neutral Position पे रखें Cabin को Tilt कर दें प्रत्येक Injector की Return Line को निकाल दें प्रत्येक Injector की Return Port को Collecting Jar के ट्यूब्स के साथ जोड दें DA Light Dongle को वहिकल के साथ Connect करें DA Light Plus App में Advanced Diagnostics Option में जाएं IOR, Input Output Routine Test Option को सेलेट करें लिस्ट में से Injector Back Click Cranking Test को सेलेट करें उसके बाद एक नया स्क्रीन ओपन होगा जिसमें Notes and Pre-Conditions होंगी अगर सारे Conditions सही हैं तो टिक मार्क करना है और Continue बटन को क्लिक करके टेस्ट में आगे बढ़ना है उसके बाद एक स्क्रीन ओपन होगी जिसके Start Option को प्रेस करने से टेस्ट स्टार्ट हो जाता है स्टार्ट बटन को प्रेस करते ही एक नई स्क्रीन ओपन होगी और वीकल आटोमाटिक 10 सेकंड के लिए क्रैंक लेगा इस टेस्ट के पूरा होने के बाद रूटीन स्टेटस का एक नोटिफिकेशन आएगा उसके बाद कलेक्टर ट्यूब में हर एक इंजेक्टर से जमा हुए फ्यूल को स्केल के द्वारा मेजर करें फ्यूल को इस तरीके से मेजर करें फ्यूल बैकलीक 10 सेंटीमीटर से कम होना चाहिए यदि इंजेक्टर का बैकलीक फ्यूल लेवल 10 सेंटीमीटर से अधिक होता है तो वो इंजेक्टर खराब है